हेई अब्रिवन विल्कम बेक टो एमर्स अकेडमी एमर्स अकेडमी केस ओनलाइन प्लेटफॉर्म पे आप सभी लोग का एक पार प्रसागत हैं तो दोस्तों हम बात करने वाले हैं कि किन किन कुष्णों पर यहां पर अबजेक्शन लगा है मेरे पास है PCS प्री का पेपर जो उसके बारे में हम बात करता हैं तो सबसे पहले हम बात करता हैं कि जैसे कि आपने देखा होगा भी कुछ दिन पहले PCS जी का रिचर्ट आया था ठीक है तो उसमें क्या हुआ था कि जो भी कैसन पर ऑब्जेक्शन लगा था वह सभी कौस्षन डिलेट तो हुए हैं लेकिन बॉनस मार्क्स किसी को नहीं मिले हैं, तो हो सकता है कि जो अपर PCS का वेपर है, UKPSC का, उसमें भी questions से देलीट हो, और उनमें किसी को भी बॉनस मार्क्स ना मिले, तो उस हिसाब से cut-up भी वरी करेगे, और cut-up की वीडियो आप लोगों नहीं देखी है, तो इसी चैनल पर जा यहाँ पर question कौन-कौन से डिलीट होंगे, और क्या यहाँ पर question डिलीट हो सकते हैं, यह bonus marks मिल सकते हैं, तो अभी तक जो भी chances हैं, वो bonus marks मिलने के नहीं है, क्योंकि इससे पहले वाले paper में question डिलीट होए हैं, तो bonus marks नहीं मिला है, अब बात करते हैं, रिजट इसका कब तक आएगा तो अभी जो रिजर्ट है वह अभी यारो का रिजर्ट आना वाकिए है यारो का रिजर्ट जैसे ही आजाएगा कुछ दिनों में यारो का रिजर्ट आजाएगा हो सकता है सेटर्डे तक यारो का रिजर्ट आजाए महादी वक्ता कारेलाई वाला और उसके बाद एक किन क्वेटा बताता हूँ सबसे पहला क्वेटा जो है आप नपने पेपर से मैच कर सकते हैं की कौन-कौन से ये कोच्शंथ है हाँ तो जो पहला question है जिस पे objection लगाया है वो है गोविन राष्टी पार्क जो इसका सही answer था वो योमुना नदी का उद्गम छेत्र है जो कि official website पर भी है यदि आप लोग को इसका official proof चीए तो वो मैं already telegram channel पर upload कर चुका हूँ और मैंने कहा भी था वहाँ पर लोगों को जिन्होंने योमुना नदी का उद्गम छेत्र आंसर किया था जिनका सही answer था ठीक है तो उन्होंने objection इस पे लगा दिया है टॉंस नदी का उद्गम छेत्र तो यह हो नहीं सकता है क्योंकि रूपिन और सुपिन दो नदियों से मिल कर टॉंस नदी बनती है और इसका उद्गम छेत्र नहीं है यह मिलती है टॉंस नदी बनती है नेटवार्ड उत्तरकासी याने के मोरी के पास एक स्थान है वहां से तो टॉंस नदी इसका answer नहीं था इसका answer C होना था और इस पर objection लगा है दूसरा जो objection लगा है वो इस खैर वाले question पर भी लगा है question number 25 ठीक है इसके बाद जो objection यहाँ पर लगा है वो लगा है इन में से कोई भी objection यहाँ से नहीं है दो question पर objection हो चुके हैं इसके बाद तीसरा जो question है जहाँ पर objection है हो है यह वाला राजजासो पुलिस वाला हालांकि आपने जब UKAAC के paper दिये होंगे वहाँ पर इसका answer रेमजे होता है 1874 में लेकिन जो trail है trail ने पटवारी के पर स्रेजित किये थे और पटवारी को ही क्या कहा जाता है राजजासो पुलिस कहा जाता है उससाब से इसका answer यह भी हो सकता और इस पर भी objection लगा है तीन question यह होगे objection वाले इसके बाद जो चौथा question है वो है question number 53 इस पर भी एक objection यहाँ पर rage हुआ है और इसके बाद जो चौथा question है वो है question number 57 ठीक और question number 56 इन दोनों पर भी यहाँ पर objection लगा है तो five question यह हो गये है इसके बाद जो next question था वो है 62 ठीक है 62 वाला यह question है और उसके बाद जो next question था वो है 63 rolling plan पर भी लोगों ने यहाँ पर objection लगा है ठीक है तो rolling plan पर objection इसलिए लगाया गया है क्योंकि जो rolling plan है उसे 6-5 योिर्सियोजना नहीं कहा गया ये चटवी पंचवर्सी योजना के जगह पर लगाया गया है तीन साल तक ये प्लान चलता है उसके बाद नेक्स्ट चटवी पंचवर्सी योजना शुरू होते है तो इस पर भी अब्जेक्शन यहां पर लगा हुआ है इसके बाद जो नेक्स्ट कुश्चन था हाँ 66 यह उपर वाला question नहीं था यह इस वाले पर कोई objection नहीं लगा है 56 पर यह objection लगा है 66 पर ठीक है तो इस पर objection यहाँ पर लगा हुआ है इसके बाद हम बात करते हैं किस question पर objection लगा हुआ है इसके बाद जो objection लगा है वो लगा है Q77 इस वाले Q bij создy पर यहाँ पर लगा वह है उसके बाद जो next objection यहाँ पर लगा हुआ है वो है 84 पर 84 का जो answer होना है वो B और D दोनों होना है तो इस पर भी एक objection यहाँ पर लगा हुआ है उसके बाद जो next objection लगा हुआ है वो लगा है के बाद नेक्स्ट क्रिशन जो था अप लोग वीडियो पर बने रहें यह से मैं एक क्रिशन आपको बता देता हूं कौन से क्रिशन पर अब्जेक्शन लगा हुआ है इसके बाद 134 क्रिशन पर अब्जेक्शन लगा है यह प्रणाई इसका आंसर प्रणाई इसको प्रणाई कहा जाता है और इन्होंने प्रणायम इसको लिग दिया है ठीक है तो इस वर भी यहां पर अब्जेक्शन लगा हुआ है इसके बाद जो नेक्स्ट क्रिशन है जिस प पर लगा हुआ है तो एक question यह हो गया 146 146 उसके बाद जो दूसरा question था जिस पर objection लगा हुआ है प्राणयाम तीसरा question जिस पर objection लगा है वो लगा है गधाया जबकि इसे हिंदी में गधिया कहा जाता है इस पर भी objection बहुत जारे लोग लने लगाया है तीन question यह हो गये है चौथा question जो था जिस पर objection लगा है चौथा question जिस पर objection लगा हुआ है यह है 84 और पांचवा question जिस पर objection लगा हुआ है 77 चौथा question जिस पर objection लगा हुआ है 66 साथ हो question जिस पर objection लगा है वह है 63 आठ हो question 62 नवो question 57 दस हो question 53 गैर हो question 50 22 गैर हो गैर हो गैर हो गैर हो कोशन 25 तेरा कोशन 23 और इस तरीक से कुल 13 कोशन यहां पर हैं जिन पर अब्जेक्शन लगा हुआ है तो आप लोग चेक कर सकते हैं और इनमें से मैक्सिम्म कुशन डिलीट होने वाले हैं कियाने कि 8 या 9 कुशन तो यहां से डिलीट होने के चांसे हैं तो दोस्तो आप लोग के पास भी यह पेपर था तो अगर इनके प्रूप चीए होंगी तो आप टेलीग्राम चैनल पर जुड़ सकते हैं वहाँ पर सारे प्रूप अप्लोट के जा चुके हैं और लोगोंने अब्जेक्शन भी लगाए हैं तो यह थे कुशन कुछ और हो सकत पर नहीं हैं चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें मिलते हैं नेक्स वीडियो में से यह सूं गुड़ लग बाई बाई टेक्ट